राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने Formnotice YouTube चैनल के ऊपर। आज हम बात करेंगे भाई cet जो एग्ज़ाम हुआ था एनटीए के द्वारा लिया गया था, इसका जो परिणाम है भाई या इसका जो रिजल्ट है उसको लेकर बात करेंगे भाई। जो एचएसएससी आयोग के जो चेयरमैन साहब हैं भोपाल सिंह खदरी, उनके द्वारा एक बयान दिया गया है और इस बयान के बारे में आपको बताएंगे कि जो cet का परिणाम है भाई 25 दिसंबर तक संभावित है। एचएसएससी चेयरमैन साहब भोपाल सिंह खदरी के अनुसार बात बताई गई है कि भाई दैनिक सवेरा जो न्यूज़पेपर है भाई उसके द्वारा पत्रकारों के द्वारा जो एचएसएससी चेयरमैन साहब हैं उनके द्वारा जो क्वेश्चन पूछा गया था भाई कि जो cet का रिजल्ट है वो कब तक निकाल दिया जाएगा, तो उन्होंने वहाँ से रिप्लाई दिया कि जो cet का परिणाम है भाई 25 दिसंबर तक संभावित है, यानी कि आपको लगभग भाई 25 दिसंबर तक आपका जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा। दैनिक सवेरा ने पूछा कि cet के प्रश्नों पर कितने ऐतराज आए हैं और रिजल्ट है जो वो कब तक जारी हो जाएगा। अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि टे-, टेस्ट नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए ने आयोजित किया था, इसलिए प्रश्नों पर ऐतराज भी उन्हीं के पास सीधे गए हैं, आयोग के पास नहीं आए हैं। यानी उन्होंने कहा कि आयोग के पास कुछ उम्मीदवारों ने कॉमनवेल्थ गेम से संबंधित एक प्रश्न पर आपत्ति जताई थी, आयोग ने वह आपत्ति भी एनटीए को भेज दी। उन्होंने जानकारी दी कि एनटीए ने अपने स्तर पर आपत्तियों का निपटान करने के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी गठित कर दी है। इस कमेटी की रिपोर्ट के बाद ही एनटीए संबंधित एग्जामिनर से आपत्ति के बारे में पूछे, पूछेगा। अध्यक्ष ने कहा कि cet का परिणाम है जो आगामी 25 दिसंबर तक जारी होने की संभावना है, यानी कि भाई लगभग 25 दिसंबर तक आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। और जितने भी क्वेश्चनों के ऊपर आपत्ति थी आप लोगों की वो भी एनटीए के पास पहुंच गई है भाई। अब आप जो लोगों का रिजल्ट है और जो आप लोगों के जो जितने भी क्वेश्चनों के ऊपर सस्पेंस था, अगर वो सही होकर आते हैं तो आप सभी को उसके नंबर हैं जो वो मिल जाएंगे भी। उन्होंने कहा कि पीटीआई का संशोधित परिणाम था वो जारी कर दिया है, इसमें 420 और उम्मीदवार चयनित हुए। उन्होंने कहा कि चूंकि यह भर्ती पुराने नियमों के अनुसार हुई, इसलिए जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों को 50% और आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों को 45% अंक लेने जरूरी थे। इस न्यूनतम अंकों के कारण जितने पद थे उनके अनुसार साक्षात्कार पर बुलाने के लिए उम्मीदवार उपलब्ध नहीं हुए। जनरल कैटेगरी के कुछ पदों पर आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवार जनरल कैटेगरी के अंकों के मुताबिक चयनित हो गए, जिसमें आरक्षित श्रेणी की सीटें रिक्त रह गई और जनरल कैटेगरी के कुछ उम्मीदवार कम अंकों के कारण वेटिंग सूची में चले गए। तो भाई यहाँ पर एक तो पीटीआई भर्ती के बारे में भी बताया गया था और जो हरियाणा यानी कि cet परिणाम है भाई आप लोगों का 25 दिसंबर तक है जो वो जारी कर दिया जाएगा। एचएसएससी चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी के अनुसार ये बात बताई गई है। और जो आप लोगों के आंसर थे, जिन आंसरों के ऊपर आप लोगों की आपत्ति थी भाई, उन क्वेश्चनों के आंसर हैं जो एनटीए के पास पहुंच चुके हैं। अगले एक या दो दिन के अंदर आप लोगों के जो भी क्वेश्चन थे भाई उनको चेक करके आप लोगों को बता दिया जाएगा कि हाँ आप लोगों का ये क्वेश्चन ठीक हुआ है या नहीं हुआ है, या संशोधित जो आंसर की होगी वो जारी की जाएगी या नहीं की जाएगी, या केवल उन्हीं क्वेश्चनों के आंसर आप लोगों को बताए जाएंगे कि हाँ ये क्वेश्चन एनटीए ने सही मानने हैं या नहीं मानने हैं। इसका एक या दो दिन के अंदर आप लोगों को पूरी रिपोर्ट है जो वो मिल जाएगी। तो अधिक जानकारी के लिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Formnotice और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना दोस्तों, और अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई करना, अफवाहों पर ध्यान नहीं देना। लगभग भाई आप लोगों का जो परिणाम है पच्चीस दिसंबर तक जारी कर दिया जाएगा और जो cet qualify nature के लिए सत्रह दिसंबर को चरखी दादरी जिले के अंदर बच्चे इकट्ठे हो रहे हैं, तो आप वहां पर भी सबसे ज़्यादा संख्या में जाएं। Thank you दोस्तों।